Good day to all of you. मैं आशा करता हूँ आप सभी ने कैल्क स्प्रेडशीट के एडवांस भाग को सही प्रकार से सीख लिया होगा, क्योंकि स्प्रेडशीट एडवांस कोर्स यहीं पर पूरा होता है। अगली क्लास में आप सभी का प्रैक्टिकल टेस्ट होगा और उसके बाद Computer Shiksha के द्वारा आपका एक रिटन टेस्ट लिया जाएगा। आज की क्लास में आप सभी स्प्रेडशीट के एडवांस भाग में जो सिखाया गया है उन सभी ऑप्शन में से कुछ ऑप्शंस का रिवीजन करेंगे। आइए पहले क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। सिनेरियो विकल्प का उपयोग किस लिए किया जाता है? सिनेरियो विकल्प का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आपको अपना डेटा बार बार बदलना होता है और पुराने और उस पर चेंज किए हुए डेटा को भी देखना चाहते हैं तो आप सिनेरियो विकल्प का उपयोग, सिनेरियो विकल्प की मदद से आप एक एक करके उसका उपयोग कर सकते हैं, जो आपको बॉर्डर और उसके नाम से दिखाई देगा। क्या आप बता सकते हैं फाइंड और सर्च फॉर्मूला में क्या अंतर होता है? फाइंड फॉर्मूला की मदद से किसी टेक्स्ट में जो भी आप फाइंड करना चाहते हैं, मतलब आप उसमें किसी भी टेक्स्ट सिंबल को ढूंढना चाहते हैं तो आप फाइंड का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन वो वर्ड एक जैसे ही होना चाहिए। सर्च फॉर्मूला की मदद से आप किसी भी टेक्स्ट, सिंबल इत्यादि को ढूंढ सकते हैं, क्योंकि ये केस सेंसिटिव नहीं होता, ये छोटा अथवा बड़े लेटर में भी कैसे भी सर्च कर सकता है। क्या आप बता सकते हैं सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला के उपयोग से आप अपने पुराने टेक्स्ट की जगह पर नए टेक्स्ट को बदल सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं मर्ज डॉक्यूमेंट और शेयर डॉक्यूमेंट में क्या अंतर होता है? शेयर डॉक्यूमेंट के द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट के डेटा को आप अपने सिस्टम के साथ दूसरे सिस्टम पर भी शेयर कर सकते हैं और उसका उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आपका सिस्टम सर्वर के साथ जुड़ा होना चाहिए। मर्ज डॉक्यूमेंट से आप अपने करंट स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट को दूसरे डॉक्यूमेंट के साथ मर्ज कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं सम इफ और सम इफ्स में क्या अंतर होता है? सम इफ फॉर्मूला के द्वारा आप किसी डेटा में से किसी भी एक नेम अथवा दूसरी कंडीशन के उसका सम अथवा उसका टोटल वैल्यू निकाल सकते हैं। सम इफ्स फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे अगर आप किसी डेटा में से दो या दो से ज़्यादा कंडीशन के अनुसार उसका सम अथवा टोटल निकालना चाहते हैं तो आप इसके लिए सम इफ्स फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। अब आप सभी कंप्यूटर को ऑन करें और बताए गए किसी भी तरीके से स्प्रेडशीट की फाइल को ओपन करें। आज आप अभी तक सिखाए गए कुछ विकल्पों का अभ्यास करेंगे।
अब आप सामने दिए गए डेटा को अपनी सीट पर टाइप करें। क्या आप बता सकते हैं अगर आपको स्प्रेडशीट डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे को सेंड करना हो तो कैसे करेंगे? अगर आपको स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे को सेंड करना हो तो आप दो तरीके से अपनी फ़ाइल को सेंड कर सकते हैं। पहला, आप फ़ाइल मेन्यू के सेंड विकल्प के उपयोग से और दूसरा स्टैंडर्ड टूलबार के उपयोग से। इसके लिए आपके पास आउटलुक का अकाउंट होना ज़रूरी है। अब आप सभी इस विकल्प का अभ्यास करके दिखाएँ कि किसी फ़ाइल को कैसे सेंड करते हैं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं किसी डॉक्यूमेंट को सेंड कैसे करते हैं। सबसे पहले सेंड करने के लिए जो भी आपका अकाउंट है, जो भी आपका सिस्टम है, वो आउटलुक आउटलुक के साथ लिंक्ड होना चाहिए। अगर आपका सिस्टम अगर आउटलुक के साथ लिंक नहीं है तो आप ईमेल नहीं कर पाएँगे। आप दो तरीके से ईमेल कर सकते हैं, एक स्टैंडर्ड टूलबार में सेंड एज ईमेल ऑप्शन की मदद से, दूसरा फ़ाइल मेन्यू में जाके सेंड ऑप्शन पे। हमने फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक किया, सेंड ऑप्शन पे गए, डॉक्यूमेंट एज ईमेल पे क्लिक किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे no profile have been created लिखा हुआ आ रहा है, क्योंकि जो ये सिस्टम है ये आउटलुक के साथ लिंक्ड नहीं है, इसीलिए इसे हम सेंड नहीं कर सकते। आप लोगों को अकाउंट जो भी सिस्टम है वो आउटलुक के साथ लिंक्ड होना चाहिए। जैसे अगर आप, अगर ये सिस्टम आउटलुक के साथ लिंक्ड होता तो यहाँ पे आउटलुक का एक बॉक्स ओपन होता, फिर वहाँ पे आप ईमेल आईडी टाइप करके अपने डॉक्यूमेंट को सेंड कर सकते थे। क्या आप बता सकते हैं प्रॉपर्टीज ऑप्शन के उपयोग से आप क्या-क्या कर सकते हैं? प्रॉपर्टी ऑप्शन के उपयोग से आप अपने डॉक्यूमेंट के सभी ज़रूरी जानकारी को जान सकते हैं, जैसे कि फ़ाइल कब सेव किया था, कौन सा डेट को सेव किया था, किस टाइम, अपने डॉक्यूमेंट के बारे में डिस्क्रिप्शन भी दे सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट के पासवर्ड को भी सेट कर सकते हैं। अब आप सभी प्रॉपर्टी विकल्प का अभ्यास करें और फिर उसमें पासवर्ड को लगाकर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं प्रॉपर्टी विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, प्रॉपर्टी विकल्प की मदद से आप फ़ाइल की जानकारी ले सकते हैं कि फ़ाइल कब सेव है, किस नाम से सेव है और कौन सी फ़ाइल है। इसके लिए सबसे पहले फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करें, प्रॉपर्टीज ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। एक बॉक्स आ जाएगा, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे पहले से ही बाय डिफ़ॉल्ट जनरल का ऑप्शन सेलेक्ट है। यहाँ पे फ़ाइल नेम दिखा रहा है, स्प्रेडशीट, लोकेशन, अभी फ़ाइल सेव नहीं है इसलिए लोकेशन ही दिखा रहा है। अगर ये फ़ाइल सेव होता तो created date, modify date, file name, ये सभी यहाँ पे शो होता। डिस्क्रिप्शन में आप फ़ाइल के बारे में कुछ लिख सकते हैं, उसके नोट्स बना सकते हैं। अगर कुछ बनाना चाहते हैं, जैसे कुछ टाइटल देना चाहते हैं तो आप टाइटल भी दे सकते हैं।
हमने यहाँ पे सी एस क्लास 11 टाइप किया। अगर कमेंट्स में कुछ लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कुछ टाइप कर सकते हैं, जो भी आपकी क्लास है, जो भी आपकी फ़ाइल है उसके बारे में। इंटरनेट का ऑप्शन है, यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया हुआ है, do not refresh automatically, refresh this document, या redirect from this document. Redirect from this redirect from this document से आप कोई दूसरी डॉक्यूमेंट को यहाँ से लिंकअप कर सकते हैं। हर उसे टाइम डिफाइन कर सकते हैं कि कितनी देर बाद वो डॉक्यूमेंट ओपन हो। रिफ्रेश दिस डॉक्यूमेंट से आप जो आपका जो, जो भी डॉक्यूमेंट है, अगर यहाँ पे टाइम सेट करेंगे तो उसके बाद वो उतने टाइम के बाद वो रिफ्रेश होता रहेगा, वो ऑटोमेटिक सेव होता रहेगा। हमने यहाँ पे डू नॉट रिफ्रेश कर दिया है। फिर सिक्योरिटी ऑप्शन पे गए। सिक्योरिटी ऑप्शन की मदद से आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको डॉक्यूमेंट में पासवर्ड लगाना है तो प्रोटेक्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे पासवर्ड आप लगा सकते हैं। पासवर्ड टाइप करेंगे, जो कंफर्म है कंफर्म पासवर्ड टाइप करेंगे, सेम पासवर्ड रहेगा, ओके पे क्लिक करेंगे। ये जो पासवर्ड है ये चेंज मोड में आएगा। जब आप यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये चेंज मोड में चला जाएगा। जब आप इसके अंदर कुछ भी एडिटिंग करेंगे तो वो रेड कलर से हाईलाइट होगा, जैसे चेंजेस के अंदर होता है। अगर पासवर्ड को हटाना है तो आप रिकॉर्ड में जाके वहाँ पे रिकॉर्ड को हटाएँगे तो वहाँ पे पासवर्ड पूछेगा, तो वहाँ पर पासवर्ड डाल के इसे हटा भी सकते हैं। अगला ऑप्शन स्टैटिस्टिक्स का है। यहाँ से आप जान सकते हैं कि आपके पास कितनी सीट्स हैं, कितने सेल यूज़ किए हैं आपने, कितने पेज हैं, ये सारी जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आप प्रॉपर्टी ऑप्शन की मदद से आप फाइल के बारे में सभी प्रकार की जानकारी ले सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट पर कुछ ऑब्जेक्ट या बैकग्राउंड लगाना हो तो कौन से विकल्प का उपयोग करेंगे? किसी चित्र अथवा ऑब्जेक्ट को शीट पर लगाने के लिए आप गैलरी विकल्प का उपयोग करेंगे। गैलरी का उपयोग आप दो जगह से कर सकते हैं, स्टैंडर्ड टूल बार से और दूसरे टूल्स मेन्यू के उपयोग से। अब आप किसी दूसरी शीट पर गैलरी विकल्प के उपयोग से कुछ चित्रों को इंसर्ट करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं गैलरी का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, गैलरी की मदद से आप कोई भी क्लिप आर्ट या कोई भी ऑब्जेक्ट को सीट पर इंसर्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सेकंड सीट को सिलेक्ट किया। इस सीट पे हमें कोई भी ऑब्जेक्ट को इंसर्ट करना है, इसके लिए हम टूल्स पे क्लिक किया, हमने टूल्स पे क्लिक किया, गैलरी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे जितने भी गैलरी के ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। यहाँ पे अलग अलग प्रकार की कैटेगरीज हैं, उनमें से किसी भी एक कैटेगरीज को सिलेक्ट कर लें और किसी भी एक ऑब्जेक्ट को आप सिलेक्ट कर लें।
हमने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया। आप कॉपी करना चाहते तो कॉपी कर सकते हैं या लिंक पे क्लिक करेंगे तो भी जो आपकी सीट है उस सीट पे वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे आ जाएगा, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमारे पास ये ऑब्जेक्ट आ गया। अब हम चाहते हैं ये ऑब्जेक्ट जो है, ये जो सीट है सीट के बैकग्राउंड में आ जाए, सीट के पीछे में आ जाए, जिससे हम सीट के अंदर भी काम कर सकें। इसके लिए टू फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, अरेंज पे जाएँगे, टू बैकग्राउंड ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। तब आप देख सकते हैं जो ये बैकग्राउंड है, जो ये इमेज है, ये बैकग्राउंड में आ गया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये सीट के पीछे आ चुका है। अब आप इसके अंदर कुछ भी एडिटिंग कर सकते हैं, आप सेल के अंदर कोई भी काम कर सकते हैं। ये बैकग्राउंड में सेट हो गया। तो इस प्रकार से आप गैलरी विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपनी सीट में से किसी का टोटल करें जिसका नेम एक ही हो। अगर ऐसा करने में कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं। नेम बाय अगर किसी का टोटल करना है तो कैसे करेंगे। सबसे पहले हम सीट वन पे गए। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास डेटा पहले से ही बनाया हुआ है। यहाँ पे स्टूडेंट नेम है। हम यहाँ पे एक और डेटा को एंट्री करेंगे, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पर कनिका एक और नेम टाइप किया, फिर हम जो इसके मार्क्स है मैथ साइंस, तो हम यहाँ पे एक और डेटा क्रिएट कर रहे हैं। आप भी अपने डेटा में यह क्रिएट कर लें, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर हमने यहाँ पे एक और ईमेल आईडी और एक और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे टाइप किया, जैसे कि वीडियो में देख सकते हैं आप। फिर डेट ऑफ बर्थ भी हमने यहाँ पे टाइप किया। अब हम चाहते हैं जो स्टूडेंट नेम है इसमें से किसी एक नेम का टोटल करके दिखाएं, या जितने भी नेम यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं उसको यहाँ पे टोटल करके दिखाया जाए। हमने एक नेम यहाँ पे टाइप किया कनिका। आप देख सकते हैं लिस्ट के अंदर दो बार कनिका रिपीट हो रहा है। अब हम चाहते हैं कि इसका जो टोटल मार्क्स है दोनों कनिका का टोटल कितना है, तो इसके लिए हम सम इफ फार्मूला का उपयोग करेंगे। यहाँ पे हमने इक्वल टू सम इफ, पहला रेंज है तो यहाँ पे रेंज को हम सेलेक्ट कर लेंगे जिसके अंदर हमें फाइंड करना है। स्टूडेंट नेम है वो रेंज हमारा है, उसको हमने सेलेक्ट किया। सेमी कॉलम क्राइटेरिया, जिसका भी हमें टोटल करना है, जिस नेम का भी उसे हम सेलेक्ट करेंगे तो हमारा क्राइटेरिया हो गया।
सेमी कॉलम फिर सम रेंज जिसमें से हमें नंबरों का टोटल करना है, जिसका हमें सम करना है, उसे हम सेलेक्ट करेंगे। हमें नंबरों में से टोटल करना है, टोटल मार्क्स में से तो हमने टोटल मार्क्स वाले ऑप्शन को सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे आंसर आ गया। यहाँ पे दो कनिका है, दोनों कनिका का जब नंबर यहाँ पे काउंट करेंगे, टोटल करेंगे तो थ्री फिफ्टी वन आ जाएगा। फर्स्ट कनिका 187, सेकंड कनिका 164। जब इनको आप काउंट करेंगे, टोटल करेंगे तो 351 आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप सम इफ फॉर्मूला की मदद से किसी भी एक नेम या जितनी भी नेम सेम नेम रिपीट हो रहा था उसका आप टोटल निकाल सकते हैं। अब आप सभी डेटा में से डेट ऑफ बर्थ के कॉलम में से उसका मंथ निकालें कि वह किस मंथ में जन्मा था। अगर डेट ऑफ बर्थ में से मंथ निकालने में अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं मंथ फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। अगर किसी डेट में से मंथ को काउंट करना है कि वो कौन सा मंथ था, जैसे कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, तो इसके लिए हम कौन सा फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। एक एक कॉलम के अंदर हमने यहाँ पे मंथ टाइप किया, जैसा आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे टेक्स्ट फॉर्मूला का उपयोग किया, इक्वल टू टेक्स्ट। यहाँ पे नंबर पूछ रहा है तो हम जो डेट है उस डेट को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद सेमी कॉलम, फिर जो मंथ का फॉर्मेट है हम वो यहाँ पे टाइप करेंगे। इन्वर्टेड कोमा के अंदर फोर टाइम्स हम एम को टाइप करेंगे। उसके बाद inverted comma close, bracket close, enter button को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे मंथ नेम यहाँ पे लिखा हुआ आ गया दिसंबर। इसी प्रकार इसको नीचे ड्रैग कर लें, जब इसे कॉपी डाउन करेंगे या डबल क्लिक वहाँ पे करेंगे तो हर एक डेट का जो मंथ है वो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप टेक्स्ट फॉर्मूला की मदद से किसी भी डेट में से मंथ को निकाल सकते हैं।
लीप ईयर फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? लीप ईयर फॉर्मूला का उपयोग आप ईयर के लिस्ट में से ये जानने के लिए करते हैं कि कौन सा ईयर लीप ईयर है और कौन सा नहीं। अब आप किसी कॉलम में सामने दिए गए डेट को टाइप करें और फिर बताएं इसमें से कौन सी ईयर लीप ईयर है।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं लीप ईयर को कैसे फाउंड फाइंड करते हैं। यहाँ पर हमने पहले से कुछ डेट लिख रखा है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, आप इसे देख के टाइप कर सकते हैं। अब हमें इनमें से देखना है कि कौन सा ईयर लीप ईयर है, कौन सा ईयर लीप ईयर नहीं है। इसके लिए हम इज लीप ईयर फॉर्मूला का उपयोग करेंगे, equal to is leap year हमने यहाँ पे टाइप किया, ब्रैकेट स्टार्ट किया, फिर जो डेट है उस डेट को हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज और एंटर बटन।
वन लिखा हुआ आ गया मतलब ये लीप ईयर है। अगर ज़ीरो लिखा हुआ आएगा मतलब लीप ईयर नहीं है। यहाँ पर आप देखते हैं उसको हमने नीचे ड्रैग किया, तीन डेट है। तो दो जगह पे वन वन लिखा हुआ आया मतलब ये दोनों लीप ईयर है। जहाँ पे ज़ीरो लिखा हुआ आया, फाइव, सिक्स, इलेवन, वो लीप ईयर नहीं है। तो इस प्रकार से आप इज़ लीप ईयर का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं डेज इन ईयर और डेज इन मंथ फॉर्मूला में क्या अंतर होता है? डेज इन ईयर फॉर्मूले के उपयोग से आप दो ईयर के बीच में दिन को निकाल सकते हैं और डेज इन मंथ फॉर्मूले के उपयोग से आप मंथ के डेज को निकाल सकते हैं। अब आपने जो नए डेट को इंसर्ट किया है, उन पर इन दोनों फॉर्मूला का उपयोग करके दिखाएँ। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं डेज इन मंथ और डेज इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने यहाँ पे कुछ डेट टाइप किया हुआ है। आपको यहाँ पे वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे पहले से डेट टाइप किया हुआ है। तो हमें डेज इन मंथ मंथ के अंदर कितने दिन है हमें ये काउंट करना है और डेज इन ईयर साल में कितने दिन है हमें ये काउंट करना है। तो हमने एक कॉलम में लिख लिया हमने डेज इन मंथ और डेज इन ईयर, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने सी और डी कॉलम में इन दोनों को लिखा है और ये जो डेट दिया हुआ है इस डेट को हमें काउंट करना है। हमने इन दोनों को कॉपी किया और उसको ऊपर पेस्ट कर दिया, जैसे ऊपर दिखाया जा रहा है आपको, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हमें मंथ के अंदर डे को काउंट करना है तो इसके लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे equal to days in month, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे ओपन ब्रैकेट, फिर जो भी डेट है उस डेट को सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद एंटर बटन को प्रेस किया तो इस डेट को, इस डेट में जितने भी दिन थे वो ये काउंट करके यहाँ पे बता दिया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे थर्टी फर्स्ट, फिर थर्टी, फिर थर्टी वन। नीचे ड्रैग करेंगे तो जितने इसके साथ में डेट है उन सभी डेट का डेज काउंट करके यहाँ पे बता देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। इसी प्रकार से हमें डेज इन ईयर काउंट करना है कि एक ईयर में कितने दिन है, उसके लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे डेज इन ईयर। यहाँ पर हमने equal to days in year start किया, टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया हमने यहाँ पे। फिर जो डेट है उस डेट को हम सेलेक्ट कर लेंगे। डेट को सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर बटन को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे 360 डेज आ गया, क्योंकि ये जो लीप ईयर था इसीलिए यहाँ पे 360। फिर पंद्रह चार दो हज़ार सोलह ये भी लीप ईयर था तो इसके अंदर भी थ्री सिक्सटी और लास्ट वाला लीप ईयर नहीं था तो यहाँ पे थ्री सिक्सटी फाइव डेज़। तो इस प्रकार से आप डेज़ इन मंथ और डेज़ इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं।
क्या आप बता सकते हैं फाइंड और सर्च फॉर्मूला में क्या अंतर होता है? फाइंड फॉर्मूला की मदद से किसी टेक्स्ट में जो भी आप फाइंड करना चाहते हैं मतलब आप उसमें आप किसी भी टेक्स्ट सिंबल को ढूंढना चाहते हैं तो आप फाइंड का उपयोग कर सकते हैं। सर्च फॉर्मूला भी फाइंड की तरह काम करता है, लेकिन यह केस सेंसिटिव नहीं होता मतलब कि आपको इसमें कैपिटल और स्मॉल लेटर में देखना नहीं होता। अब दी गई ईमेल आईडी में से हर एक ईमेल आईडी की एट की पोजीशन को फाइंड करके बताएँ कि वह किस पोजीशन पर है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं दोनों फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं, अगर हमें कोई कैरेक्टर या कोई सिंबल को फाइंड करना है तो उसे कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहले यहाँ आपको दिखाया जा रहा है, हम यहाँ पे इक्वल टू फाइंड टाइप किया, हमें सचिन नेम में से एन को फाइंड करना है। उसके लिए हमने इन्वर्टेड कोमा के अंदर जो एन है उसे टाइप किया, फिर जिस सेल के अंदर सचिन लिखा है उसको सेलेक्ट करके एंटर बटन को हिट कर दिया। तो यहाँ पे सिक्स उसकी पोजीशन बता दी कि एन की कितनी पोजीशन है, वो यहाँ पे सिक्स बता दिया। अभी हम यहाँ पे कैपिटल एन टाइप करेंगे, जैसे आपको पता ही केस सेंसिटिव होता है, तो हमने यहाँ पे कैपिटल एन टाइप किया, फिर सर्च करेंगे। यहाँ पे गलती से एनपीवी का फॉर्मूला लिखा हुआ गया। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे कैपिटल एन को टाइप किया, सेमी कॉलम, और उसी सेल को हमने सेलेक्ट किया था और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर बटन हिट किया, यहाँ पे वैल्यू लिखा हुआ आ गया। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं सचिन के अंदर स्मॉल में एन लिखा हुआ है, लेकिन हमने कैपिटल एन करके सर्च किया तो ये सर्च नहीं हुआ। अगर इसी को अगर हम सर्च फॉर्मूला की मदद से सर्च करेंगे तो ये सर्च हो जाएगा। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे इक्वल टू सर्च टाइप किया, इन्वर्टेड कोमा स्टार्ट, हमने यहाँ पे कैपिटल एन क्लोज किया इन्वर्टेड कोमा को, सेमी कॉलम, और जिस सेल के अंदर एन लिखा हुआ उसको सेलेक्ट किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिक्स वैल्यू आ गया। यहाँ पर चाहे स्मॉल में लिखा हो या कैपिटल में लिखा हो सर्च, उसको सर्च फॉर्मूला की मदद से आप उसे फाइंड कर सकते हैं। अब हमें एट की पोजीशन फाइंड करना है, ये हमारे पास ये कुछ ईमेल आईडी दिया हुआ है, इस वजह से हमें एट की पोजीशन को फाइंड करना है। तो इसके लिए आप सर्च और फाइंड दोनों में से कोई से भी फॉर्मूला का यूज कर सकते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू फाइंड ब्रैकेट को स्टार्ट किया, इन्वर्टेड कोमा के अंदर डबल कोट जो है उसके अंदर हमने एट को लिखा, फिर सेमी कॉलम, उसके बाद जिस सेल को भी अंदर, जिस सेल के अंदर भी ईमेल आईडी है उस सेल को हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को हिट किया, यहाँ पे टेन लिखा हुआ आ गया, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। अभी हम फॉर्मूला बार में जाके फाइंड की जगह यहाँ पे सर्च करेंगे। हमने इसको एडिटिंग किया, हमने दूसरे फॉर्मूला यहाँ पे सर्च लिखा, बाकी सारा सिंटेक्स सेम रहने दिया। हमने इसके अंदर कोई चेंजेस नहीं किया, सिर्फ़ फाइंड की जगह हमने यहाँ पे सर्च लिखा। तो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे टेन लिखा हुआ आ गया। बाकी ईमेल आईडी में भी एट की पोजीशन को फाइंड करना है तो यहाँ पे क्लिक करके नीचे ड्रैग कर लें, ये कॉपी डाउन हो जाएगा। और सबकी ईमेल आईडी में जितने भी एट लिखा हुआ है जहाँ पे भी उसकी पोजीशन को ये काउंट करके यहाँ पे बता देगा। जिस तो इस प्रकार से आप फाइंड और सर्च की मदद से किसी भी ईमेल आईडी में से कोई भी सिंबल को फाइंड कर सकते हैं।
अब आप सभी ईमेल आईडी में से फ़र्स्ट नेम को निकाल कर दिखाएँ। अगर आपको फ़र्स्ट नेम निकालने में कोई समस्या हो तो आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं।
आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं किसी ईमेल आईडी में से फ़र्स्ट नेम को कैसे निकालते हैं। इसके लिए हम लेफ़्ट फार्मूला का उपयोग करेंगे। जैसा आप देख सकते हैं, हमने एक कॉलम में फ़र्स्ट नेम लिखा हुआ है। हमें यहाँ पे ईमेल आईडी में से फ़र्स्ट नेम को निकालना है। इसके लिए हम इक्वल टू लेफ़्ट टाइप करेंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट, फिर टेक्स्ट, जो टेक्स्ट है हम उस टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेंगे जिस कॉलम में भी लिखा है, सेमी कॉलम। लेफ़्ट साइड से जितने भी कैरेक्टर को फाइंड करने हैं, जितने भी नेम को फाइंड करना है, वो हम यहाँ पे टाइप करेंगे। हमने यहाँ पे सिक्स टाइप किया, ब्रैकेट क्लोज, एंटर बटन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सौरभ सिक्स नेम का है। तो जैसे हम एंटर बटन हिट करेंगे यहाँ पे सौरभ लिखा हुआ आ जाएगा। अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई अलग अलग कैरेक्टर के नाम में लिखा होता है, कोई दस कैरेक्टर का, कोई इलेवन कैरेक्टर का, तो हम इसको इस तरीके से निकालते हैं तो वो पूरा प्रॉपर फ़र्स्ट नेम नहीं निकलता। इसके लिए हम फाइंड फॉर्मूला का भी उपयोग करके निकाल सकते हैं। इसके लिए हमने सबसे पहले इक्वल टू लेफ़्ट टाइप किया, सेल को हमने सेलेक्ट किया जिसके अंदर ईमेल आईडी है, फिर सेमी कॉलम फाइंड। अब हम यहाँ पे चाहते हैं जो डॉट है, डॉट से पहले की सारी वैल्यू आ जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़र्स्ट डॉट है, फ़र्स्ट डॉट से पहले जो भी नेम है वो सारे नेम है। तो हमने यहाँ पे पहले डॉट को फाइंड कराया, आप देख सकते हैं फाइंड हमने डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर डॉट लिखा, फिर सेमी कॉलम उस सेल को सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज करके माइनस वन किया क्योंकि हमें उस डॉट से पहले की वैल्यू चाहिए, फिर ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर बटन हमने यहाँ पे हिट किया तो आप देख सकते हैं सौरभ लिखा हुआ आ गया। जब इसको हम ड्रैग करेंगे तो इस सब का यहाँ पे फ़र्स्ट नेम आ जाएगा, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मूला को भी देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लेफ़्ट फॉर्मूला का उपयोग करके फ़र्स्ट नेम को फाइंड कर सकते हैं।
अब आप सभी सॉल्वर की मदद से सभी सैलरी के टोटल को अपनी इच्छा अनुसार बदल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सॉल्वर का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं सॉल्वर का उपयोग कैसे करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पहले से एक डेटा को डिफाइन किया हुआ है, जहाँ मंथ सैलरी का कॉलम दिया हुआ है। मंथ में जून, जुलाई, अगस्त और हर एक मंथ की यहाँ पे सैलरी दिया हुआ है। तो यहाँ पे फोर मंथ की सैलरी है और टारगेट सैलरी सैलरी है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पर target salary one lakh forty thousand दिया हुआ है, वन लाख फोर्टी थाउज़ेंड दिया हुआ है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। जब हम पहले फोर मंथ की सैलरी निकालेंगे कि फोर मंथ की सैलरी कितनी है, इसके लिए हम इक्वल टू सम, इसको हम सम कर लेंगे, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, इक्वल टू सम, इनको सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया। तो जो फोर मंथ की सैलरी है one lakh six thousand six hundred है, लेकिन जो टारगेट है वो वन लाख फोर्टी थाउज़ेंड है। तो इसमें से सॉल्वर की मदद से जो सैलरी वाला कॉलम है, किसी एक मंथ को सैलरी चेंज करें या दो मंथ की सैलरी को चेंज करें, जिससे जो टारगेट वैल्यू है वो आ जाए। इसके लिए हमने टूल्स पे क्लिक किया, सॉल्वर ऑप्शन को सिलेक्ट किया, जो टारगेट वैल्यू है उसको हमने सेलेक्ट कर रखा है पहले से ही, जो जहाँ पे फोर मंथ की सैलरी है। फिर वैल्यू ऑफ में जितने हमें टारगेट चाहिए, जो हमारी सैलरी चाहिए, वो सैलरी यहाँ पे टाइप करेंगे। फिर इसके बाद बाय चेंजिंग सेल, जो सेल के अंदर हमें चेंजेस करना है उस सेल को हमने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर हमने दो सेल को सेलेक्ट किया, फिर सॉल्व पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सॉल्व पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे सॉल्विंग सक्सेसफुली फिनिश्ड यहाँ लिखा हुआ है। फिर कीप रिजल्ट पे क्लिक कर दें तो यहाँ पर आप देखते हैं जो जून मंथ है उस वो सैलरी इंक्रीज हो गया, इसे एटी फोर थाउजेंड में कन्वर्ट कर दिया और जुलाई को यहाँ पे जीरो कन्वर्ट कर दिया। जब हम दोनों को टोटल करेंगे तो यहाँ पे वन लाख फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप सॉल्वर का उपयोग कर सकते हैं। अब आप अपने डेटा के नेम के कॉलम में से किसी एक नेम के अनुसार उसे निकाल कर दिखाएँ कि वह कितनी बार आया है। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं नेम लिस्ट में से कौन सा नेम कितनी बार आ रहा है, इसे को काउंट करना सीखते हैं। जैसे कि मान लीजिए नेम लिस्ट में कनिका है, कनिका कितनी बार रिपीट हो रहा है, तो इसको हम कैसे काउंट करेंगे। इसके लिए हम काउंट if का उपयोग करेंगे। यहाँ पे हमने सबसे पहले एक सेल में क्लिक किया, इक्वल टू को टाइप किया, काउंट if type किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे काउंट if type किया।
जो रेंज है उस रेंज हमारा स्टूडेंट नेम स्टूडेंट नेम से हमें फाइंड करना है तो हमने यहाँ पे रेंज दिया, सेलेक्ट किया उसको सेमी कॉलम फिर जो क्राइटेरिया जिसे आप फाइंड करना चाहते हैं, यहाँ पे कनिका है, हमने कनिका को सिलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को प्रेस किया। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो लिखा हुआ आ गया, इसका मतलब इस लिस्ट के अंदर कनिका दो बार है, इसीलिए यहाँ पे दो आ गया। तो इस प्रकार से आप काउंट if की मदद से आप किसी भी नेम को आप काउंट कर सकते हैं क्योंकि नाम कितनी बार रिपीट हो रहा है।
अब आप सभी अपनी सैलरी के टोटल में से फर्स्ट, सेकंड, थर्ड रैंक के सैलरी को, सैलरी के अमाउंट को निकाल कर दिखाएं।
आइए वीडियो की मदद से रैंक वाइज सैलरी को निकालना सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने एक कॉलम के अंदर कुछ नेम को टाइप करेंगे और वहाँ पे कुछ सैलरी हम यहाँ पे टाइप करेंगे। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे कुछ नेम टाइप किया। नेम वाले कॉलम में हमने A B C D E हमने यहाँ पे कोई भी रैंडमली हमें यहाँ पे नाम दे दिया। हम यहाँ पे अल्फाबेट्स दिए। अभी हम यहाँ पे उसके सैलरी यहाँ पे डिफाइन करेंगे। तो एक नेक्स्ट कॉलम में हमने यहाँ पे सैलरी कुछ नंबर्स हमने यहाँ पे टाइप किए, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप भी देख के टाइप कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे नेम और सैलरी को यहाँ पे डिफाइन कर दिया। अब हम ये चाहते हैं जो सैलरी है, इस सैलरी में से जो रैंक वाइज है सबसे हाईएस्ट सैलरी किसकी है, फिर उसके बाद कौन सी सैलरी है और फिर थर्ड नंबर पे कौन सा है। हम इन तीनों को निकालना है तो इसके लिए हम कौन सा फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। तो हमने एक नीचे यहाँ पे रैंक लिखा और फिर यहाँ पे सैलरी, रैंक में हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे one two three, third rank तक हमने यहाँ पे डिफाइन किया। अब जो फर्स्ट नंबर पे जो सैलरी है, जो हाईएस्ट सैलरी है, उसे फाइंड करेंगे। तो कैसे फाइंड करेंगे, इसके लिए हम इक्वल टू लार्ज, यहाँ पे हम लार्ज टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट, फिर जो भी डेटा उस डेटा को सेलेक्ट करेंगे, सेमी कॉलम, यहाँ पे रैंक है, तो रैंक वन है तो हम वन को सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज, एंटर बटन को प्रेस करेंगे। जो जो सैलरी वाले कॉलम में से है, जो हाईएस्ट सैलरी है वो यहाँ पे हाईएस्ट सैलरी यहाँ पे आ जाएगा। बाकी फर्स्ट और थर्ड और सेकंड को निकालने के लिए आप नीचे ड्रैग कर देंगे तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, इन तीनों की सैलरी यहाँ पे आ जाएगी, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप रैंक वाइज सैलरी निकाल सकते हैं।
अब आप सभी किसी फॉर्मूला की मदद से रो टू कॉलम टू की वैल्यू को फाइंड करके दिखाएँ। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि इसकी वैल्यू को कैसे फाइंड करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं रो टू और कॉलम टू की वैल्यू को कैसे फाइंड करते हैं। इसके लिए हम इनडायरेक्ट और एड्रेस फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। किसी भी सेल के अंदर जो भी वैल्यू लिखा हुआ है, उसकी वैल्यू को फाइंड करने के लिए हमें इनडायरेक्ट और एड्रेस फॉर्मूला का उपयोग करना होता है। इसके लिए जहाँ पे भी आपको वैल्यू फाइंड करना है, वहाँ पे क्लिक करें, इक्वल टू इनडायरेक्ट टाइप करें। अब हमें रेफरेंस यहाँ पे दिया हुआ है तो हम यहाँ पे पहले एड्रेस फॉर्मूला भी टाइप करेंगे। हमने एड्रेस फॉर्मूला यहाँ पे टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट। यहाँ पे हम पहले रो को डिफाइन करेंगे, कौन सी रो है। हमने यहाँ पे ब्रैकेट रो ब्रैकेट स्टार्ट। अब यहाँ पे रेफरेंस दिया हुआ है, जिस सेल की भी वैल्यू फाइंड करना है हमें रो टू, हमने रो टू को यहाँ पे सेलेक्ट किया, यहाँ पे ए टू, इसको क्लोज किया। फिर कॉलम को डिफाइन करेंगे, हमने यहाँ पे कॉलम टाइप किया, ब्रैकेट स्टार्ट, रेफरेंस में फिर हमें सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज। फिर यहाँ पे टाइप है, टाइप में हमने यहाँ पे फोर टाइप किया और ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वैल्यू है वो वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप सभी एच लुकअप फॉर्मूला की मदद से अपने डेटा में से किसी दूसरे सीट पर फाइव नंबर कॉलम के डेटा को लेके दिखाएँ। अगर कॉलम के डेटा को इंसर्ट करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं एच लुकअप फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले हमने जो रो के अंदर जो वैल्यू थी फर्स्ट रो के, उसे हमने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद हमने इसको सीट थ्री पे पेस्ट कर दिया, जैसा आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं first name, student name, math, science, total marks, email ID, date of birth, month, जो फर्स्ट रो के अंदर लिखा हुआ था वो हमने यहाँ पे कॉपी कर लिया। अब हम चाहते हैं इनमें से किसी एक की डिटेल को फाइंड करना, तो इसके लिए हम एच लुकअप का उपयोग करेंगे।
यहाँ पर हमने वी लुकअप टाइप किया, जो ए वन है सीट उसको हमने सेलेक्ट किया, सेमी कॉलम लगाया, फिर सीट वन पे गए। जो भी हमारे पास डेटा है उस सारे डेटा को हम पहले सेलेक्ट कर लेंगे। इस पूरे टेबल को हमने सेलेक्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर सेमी कॉलम लगाएंगे। इनमें से जिस रो की भी आपको वैल्यू निकालनी है उस रो को हम यहाँ पे टाइप करेंगे। हमें फिफ्थ रो कनिका उसकी वैल्यू निकालना है तो हमने यहाँ पे फाइव टाइप किया, फिर सेमी कॉलम, उसके बाद हम इसे क्लोज करेंगे जीरो से, जीरो यहाँ पे हमने टाइप किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। उसके बाद हम एंटर बटन हिट करेंगे। तो यहाँ पे जैसे एंटर बटन हिट करेंगे तो यहाँ पे देख, देख सकते हैं यहाँ पे ईमेल आईडी लिखा हुआ आ गया। यहाँ पे ईमेल आईडी इसलिए लिखा हुआ आया क्योंकि हमने यहाँ पे वी लुकअप फॉर्मूला का उपयोग किया है, हमें कनिका का वैल्यू निकालना था। तो अभी आपको क्या करना है, सिर्फ यहाँ पे वी की जगह एच, यहाँ पे हम एच लुकअप टाइप करेंगे और कुछ भी चेंज करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सारा हमने सिंटेक्स सही लगाया है। सिर्फ आपको यहाँ पे एच लुकअप, बाकी के जो सिंटेक्स है सेम रहने देंगे। जैसे हमने यहाँ पे एच लुकअप टाइप किया और एंटर बटन हिट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कनिका लिखा हुआ आ गया क्योंकि फिफ्थ रो में कनिका नेम, कनिका नेम लिखा हुआ था। जब आप उसको ड्रैग करेंगे तो उसकी पूरी डिटेल यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे नेम, मैथ में subject 88, science, total marks, email ID, date of birth, month, first name, तो ये सारे हमने एच लुकअप की मदद से इन सारी वैल्यू को हमने यहाँ पे फाइंड किया। सिंटेक्स हमारा ये है, आप दोबारा से देख सकते हैं, H lookup bracket start A one, जो आपको पहला सेल होता है उसको सेलेक्ट करना होता है, ब्रैकेट, फिर जो डेटा आपका एरे है, टेबल एरे, उस पूरे को सेलेक्ट करना है। फिर आपको रो डिफाइन करना है, किस रो की वैल्यू फाइंड करना है, तो वो रो नंबर टाइप करेंगे, फिर सेमी कॉलम, उसके बाद जीरो से आप टाइप क्लोज करेंगे, एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो वैल्यू आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप एच लुकअप का उपयोग कर सकते हैं।
क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अब आप सभी अपने फाइल को सेव करें, फिर कंप्यूटर को शट डाउन करें। अगली क्लास में आप सभी उपस्थित रहें, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं अगली क्लास में प्रैक्टिकल टेस्ट लिया जाएगा। अगर कोई भी छात्र उपस्थित नहीं रहता है तो वह रिटन टेस्ट के लिए मान्य नहीं होगा। आज की क्लास में आप सभी ने स्प्रेडशीट के एडवांस ऑप्शन का रिवीजन किया।